नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज हम बिल्कुल संक्षेप में आपसे कुछ बिंदुओं पर चर्चा करेंगे कि मोदी जी ने जो देश के नाम संबोधन किया उसका मर्म क्या है, आखिर वह क्या कहना चाहते हैं। वह देशवासियों की सुनते तो नहीं हैं, अपनी सुनाते जरूर हैं प्रधानमंत्री के तौर पर, और आज जो उन्होंने सुनाया वह तो वाकई इतिहास है। उनके राज में देश मरघट में तब्दील हुआ। हम और आप भूल नहीं सकते कि गंगा मैया में किस तरह से लाशें बहती रहीं, सड़ती रहीं, चील कौवे जानवर उसे खाते रहे। लेकिन देखिए, आज प्रधानमंत्री सबके सामने सफलता के लिए अपनी छाती पीट रहे थे, वे गुणगान कर रहे थे, वे बता रहे थे कितनी महानता से उनकी सरकार ने काम किया। सिर्फ यही नहीं, वैक्सीन के लिए किलोमीटर लंबी लाइन लगी रही, इतनी अफरा तफरी रही। हमने, आपने, हमारे माननीय कोर्टों ने देखा, अदालतों ने देखा, लेकिन प्रधानमंत्री narendra modi का आज का संबोधन बताता है कि वह सब तो था ही नहीं, कुछ हुआ ही नहीं इस देश में, कोई मरा ही नहीं इस देश में। प्रधानमंत्री ने दो तीन चीजों पर बहुत जोर दिया और जिस पर मीडिया बहुत वाहवाही करेगा, तमाम लोग तालियां बजा रहे होंगे, लेकिन उनका ध्यान से विश्लेषण करना बहुत जरूरी है। पहली बात जो सबसे खतरनाक उन्होंने कही, उन्हें पता है कि पूरी की पूरी कोरोना की जो दूसरी लहर आई, इसमें जिस तरह से लाखों लोग मारे गए, तड़प तड़प के ऑक्सीजन के लिए गुहार लगाते रहे, इससे आपके दिलों में और हमारे दिलों में बहुत गुस्सा है। इस गुस्से को डिफ्यूज करने के लिए उन्होंने बहुत ही तगड़ा अस्त्र चला। उन्होंने कहा राज्य सरकारें खेल रही थी, राज्य सरकारें चाहती थी अपने पास ताकत, राज्य सरकारों ने सारी ताकत अपने पास ले ली थी और इस तरह से सारी बर्बादी, सारी तबाही का ठीकरा फोड़ने की कोशिश प्रधानमंत्री ने पूरी चालाकी के साथ राज्य सरकारों पर फोड़ने की कोशिश की और यह हमने सबने देखा, क्योंकि हम सबको याद रखना चाहिए कि इससे पहले मुख्यमंत्रियों से गिनी चुनी वार्ताएं जो उनकी हुई, उसमें मुख्यमंत्रियों ने साफ साफ कहा कि केंद्र सरकार जिस तरह से काम कर रही है, जिस तरह से सारी ताकत उसने अपने पास रखी है, जिस तरह से ऑक्सीजन नहीं दे रही, दवाई नहीं दे रही, उससे लोगों की जिंदगी बचाना उनके लिए मुश्किल है। और आज देखिए प्रधानमंत्री narendra modi ने क्या जवाब दिया। बहुत बड़ा समय उन्होंने अपने आधे घंटे से अधिक के संबोधन में लगाया कि किस तरह से राज्य सरकारें जो ताकत चाहती थी, जब ताकत मिल गई तो काम नहीं कर पाई और दोबारा हाथ जोड़कर केंद्र सरकार के पास विनती करने आई कि माई बाप तुम हमें संभाल लो।
इस तरह से प्रधानमंत्री ने आज बहुत जम के जो फेडरल स्ट्रक्चर है, जो राज्य सरकारें हैं, उनके खिलाफ हमला बोला है। इसे ध्यान रखना जरूरी है। वहीं देखिए, इसके साथ साथ उन्होंने वैक्सीन को लेकर बहुत दरियादिली दिखाई। उन्होंने कहा कि इक्कीस जून जो अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस है, तब से अठारह साल से ऊपर के तमाम भारतीय नागरिकों को वैक्सीन मुफ्त में सरकार लगाएगी। क्यों साहेब, आपने बहुत देर कर दी? सुप्रीम कोर्ट की इतनी फटकार आपको पड़ी। केंद्र सरकार को कटघरे में देश की सर्वोच्च अदालत ने किया। उसने कहा सीधे सीधे कि केंद्र सरकार पूरी तरह से उदासीन है, उसकी जो वैक्सीन की पॉलिसी है, वैक्सीन की जो नीति है, वह पूरी तरह से मनमानी भरी हुई है, वैज्ञानिक नहीं है। यह सब करने के बाद आज प्रधानमंत्री यू टर्न लेते हैं और कहते हैं कि हम सबसे बड़े देश हैं दुनिया के वैक्सीन लगाने वाले। आप भूल गए प्रधानमंत्री मिस्टर PM कि इस वेव में जितने लोग कोरोना से मरे हैं उनमें से अधिकांश की जिंदगी बचाई जा सकती थी अगर आप चुनावी यात्राएं ना कर रहे होते, अगर आपको लोगों की चिंता होती, अगर आपको पांच विधानसभाओं को जीतने की चिंता ना होती, आपकी सरकार काम कर रही होती। आपने बहुत आसानी से कह दिया कि मेडिकल ऑक्सीजन की इतना बड़ा संकट, इतनी बड़ी जरूरत देश ने कभी महसूस नहीं की। सरकारें हम इसीलिए चुनते हैं ताकि सरकारें आपदा में काम करें। जब आपदा आई तब से लेकर आज तक केंद्र सरकार का जो हस्तक्षेप रहा वह बहुत ही शर्मनाक रहा, आपराधिक रहा। यह हमने सबने देखा, राज्य सरकारों ने देखा। राज्य सरकारें गुहार लगाती रहीं कि उन्हें ऑक्सीजन चाहिए। और देश के इतिहास में मिस्टर PM यह पहली बार हुआ कि पांच सितारा अस्पतालों तक में नागरिक मारे गए क्योंकि आपकी सरकार उन्हें ऑक्सीजन नहीं मुहैया करा पाई। आप हमें बताते रहे कि उद्यम करना चाहिए, लेकिन उद्यम तो इस देश की जनता कर रही थी लोगों को बचाने के लिए। और एक बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी चूक जो आज आपने की, आप कहीं से भी शर्मिंदा नहीं हुए, आपने देश के लोगों से माफी नहीं मांगी। इतने लाखों लोगों ने जान गंवाई, उन्हें यहां तक कि अंतिम संस्कार भी कायदे से नसीब नहीं हुआ। जिस संसदीय क्षेत्र से आप चुनकर आते हैं, बनारस, वहां से लेकर गंगा जो पूरी की पूरी लाशों से अटी और पटी पाई गई, उस पर आपने एक लफ्ज, एक शब्द नहीं कहा। आपने एक शब्द यह नहीं कहा कि जो लोग लाशों को नदी किनारे दफना के गए रामनामी चुनरिया लगा के गए, उन चुनरिया को जिस तरह से उखाड़ा जा रहा था, आपको कहीं से भी उन भारतीय नागरिकों के प्रति कोई दर्द, कोई हमदर्दी महसूस नहीं हुई। आज बहुत से लोगों को लग रहा था कि प्रधानमंत्री के आंख आंखें इससे पहले नम हुई थीं। मीडिया ने आपके चेहरे पर ढलकते हुए आंसू दिखाए थे। आज देश को संबोधित करते हुए तमाम मारे गए लोगों को आप कम से कम याद करते, लेकिन आपने यह सब कुछ नहीं किया। आपने वही विजय गान किया कि किस तरह से बहुत अच्छी तैयारी के साथ भारत उतरा। यह बिल्कुल सरासर गलत है। न डॉक्टर बचाए जा पाए, न नर्सें जा बचाई जा पाई, सफाई कर्मचारी से लेके तमाम लोग शिकार हुए सरकार की उपेक्षा का, और यह उपेक्षा देश की जनता भूलेगी नहीं। मिस्टर PM, आप तो भूल गए कि कौन लोग मारे गए, लेकिन ये देश के नागरिक याद रखना चाहते हैं और उनके प्रति अपना आभार, सम्मान और दर्द व्यक्त करना चाहते हैं। इसकी कोशिश छह जून को हुई, एक छोटी सी कोशिश जो पूरे देश में अलग अलग ढंग से शुरू हुई, जहां लोगों ने अपने परिजनों, अपने चाहने वालों, अपने परिचितों, तमाम लोगों को याद किया जिन्होंने कोरोना काल में अपनी जान गंवाई। उन्होंने याद किया एक मोमबत्ती या दिया जलाकर, एक संदेश पढ़कर, एकजुट होकर। और इसके साथ ही साथ उन्होंने आपसे जवाब मांगा, उन्होंने आपका संबोधन नहीं मांगा। वे जानना चाहते हैं जो इतने सवाल हैं लाशों के इर्द गिर्द, उनका जवाब प्रधानमंत्री कब देंगे। इसी तरह से एक शुरुआत लक्षद्वीप को लेकर आज यानी सात जून को हुई है। आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं, पूरा का पूरा लक्षद्वीप, वहां के पैंसठ हजार नागरिक भूख हड़ताल पर हैं। उनके समर्थन में देश के अलग अलग हिस्सों में लोगों ने धरना किया, प्रदर्शन किया, घरों से अपना संदेश भेजा। वे चाहते हैं कि लक्षद्वीप को बचाया जाए। जिस तरह की नीतियां वहां पर प्रफुल्ल के पटेल लागू करना चाहते हैं अमित शाह और मोदी के नेतृत्व में, उसे वापस लिया जाए। देश लक्षद्वीप के साथ जिस तरह से खड़ा हुआ, उससे एक बात साफ लगती है कि झूठ झूठ ही रहता है। झूठ को बोलते बोलते बोलने की महारत भी चली जाती है। झूठ बेपर्दा हो जाता है मिस्टर प्राइम मिनिस्टर।